हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह ram मेमोरी की कैशे को, Buffer को या Swap Space को क्लियर कर सकते हैं। लिनक्स का यह फ्लेवर सेंटोस सेवन है, इसके अंदर मैं आपको ये सारी चीज़ें करके दिखाऊंगा लाइव डेमोन्स्ट्रेशन के साथ कि आप किस तरह ram मेमोरी की कैशे को, Buffer को और Swap Space को क्लियर कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी कुछ कमांड्स हैं। सबसे पहली जो हमारी कमांड है कि आप पेज के कैशे को, सिर्फ पेज के कैशे को कैसे क्लियर कर सकते हैं। तो उसके लिए हम सिंक की कमांड यूज़ करेंगे। उसके बाद एको, ये काफ़ी लंबा सिंटैक्स है लेकिन ये पेज की कैशे को रिमूव कर देगा। आपने ये सारी कमांड टाइप करनी है, मैं खुद से टाइप कर रहा हूँ ताकि आपको <clears throat> command को देखने का भी पता चल जाए कि मैंने क्या कमांड टाइप की, आपको सारी कमांड खुद से नज़र आए। ये इम्पोर्टेंट कमांड है। ये आपको क्या करता है कि आपके पेज की कैशे को रिमूव करता है। ये सारी कमांड के ऊपर मैं फोकस इसलिए कर रहा हूँ कि अगर आपके पास कोई लाइव सर्वर चल रहा है तो <coughs> उसके ऊपर आप अफोर्ड नहीं कर सकते कि अगर कोई चीज़ ख़राब हो जाए, तो इसलिए ये मैंने पूरी कमांड आपके <coughs> सामने टाइप की है। आपने क्या करना है, ये सारी की सारी कमांड इसी तरह टाइप करनी है और उसके बाद आपने एंटर कर देना। तो इससे होगा क्या कि आपकी जो पेज की कैशे है वो रिमूव हो जाएगी। लेकिन अगर आप पेज की कैशे के अलावा कुछ और करना चाहते हैं, जैसे कि आप dentries या anodes को क्लियर करना चाहते हैं, उसके लिए भी यही कमांड यूज़ होगी, लेकिन एको के बाद टू का साइन आएगा। कमांड सारी यही है। जैसे ही आप ये लिख के एंटर करेंगे आपकी dentries भी क्लियर हो जाएंगी और anodes भी। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप पेज की कैशे, dentries और anodes, इन तीनों को इकट्ठा डिलीट करना चाहते हैं, इकट्ठा क्लियर करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर दो की जगह तीन यूज़ कर देंगे और उसको एंटर कर देंगे। तो ये तीन कमांड्स हैं, तीनों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये तीनों कमांड्स आपकी कैशे को रिमूव करके उसको फ्री करती, कैशे को क्लियर करके उसको फ्री स्पेस को फ्री करती हैं और उसके बाद आपका जो सिस्टम है उसको स्मूथ करती हैं।
अगर आप एको के बाद डिजिट <coughs> वन यूज़ करते हैं तो ये पेज की कैशे को रिमूव करेगा। अगर एको के बाद टू डिजिट यूज़ करेंगे तो वो dentries और नोड्स को क्लियर करेगा। लेकिन अगर आप एको के बाद तीन को यूज़ करते हैं तो ये क्या करेगा, आपके इनोड्स, dentries और पेज कैशे सबको इकट्ठा क्लियर कर देगा। यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ, अगर आप किसी लाइव सर्वर के ऊपर हैं तो वहाँ पर आपको सिर्फ रिकमेंडेड किया जाता है कि एको के बाद वन ही यूज़ करें, बाकी के दो और तीन जो साइन है वो यूज़ ना करें। ये रिकमेंडेड होता है क्योंकि उसमें आपको बहुत सारे लॉग्स और दूसरी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, तो आपको कहीं <clears throat> कहीं ना कहीं पर उन चीज़ों की ज़रूरत पड़ जाती है। तो यहाँ पर अब <clears throat> हम इसी काम को थोड़ा ऑटोमेटिक करके देखते हैं। मैं क्या करता हूँ, मैं इस कमांड को कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पर अब मैं एक फ़ाइल क्रिएट करता हूँ। ये एक बैच स्क्रिप्ट है। मैं चाहता हूँ कि ये सारा जो काम है वो ऑटोमेटिक हो जाए और डेली हो जाए। तो फाइल का नाम कुछ भी लिखें, उसके बाद डॉट लगा के आपने एस एच लिखना है ताकि बैच स्क्रिप्ट बने। उसके बाद आपने इसको ओपन कर देना। ये फाइल मेरी अब बन गई और क्रिएट भी हो गई है। ये एक बैच स्क्रिप्ट है, इसको नोट डाउन करने के लिए मैं इसमें कुछ लिख भी देता हूँ और आपको बताने के लिए आप मेरी ये सेम ऐसे ही कॉपी कर सकते हैं। इसमें आप लोगों के लिए एक नोट भी छोड़ देता हूँ, इतना ही। आगे कुछ और भी लिख देता हूँ, but it is not recommended in production. मैंने आपको पहले भी बताया था कि प्रोडक्शन में जहाँ पर आपके <clears throat> लाइव इन्वायरमेंट या किसी ऑफिस के अंदर आप यूज़ कर रहे हैं तो एको थ्री को रिकमेंड बिल्कुल भी नहीं किया जाता। वहाँ पर जो रिकमेंड किया जाता है वो है एको वन। तो ये मैंने आपके लिए नोट भी छोड़ दिया इस फाइल में, ताकि जब भी आप यूज़ करें इस कमांड को तो आप मुझे याद रखें और इस कमांड को जो मैंने आपको बताया है आप उसी को फॉलो करें। तो यहाँ पर जो मेरी कमांड होगी वो होगी एको एको थ्री ये ये मेरी कमांड कंप्लीट हो गई है। अब ये कमांड क्या करेगी, ये रन होगी अगर हम बैच स्क्रिप्ट को रन करेंगे। वैसे भी आप बिन बैश को वैसे भी अगर आप ओपन करें तो उसको रन कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको ऑटोमेटिक करना चाहता हूँ। तो मैं चाहता हूँ कि मैं जब एक टाइम फिक्स कर लूँ उसके टाइम पे ये कमांड ऑटोमेटिक रन हो जाए। तो मैंने इसकी अभी चेंज मोड की मदद से इसकी मैंने कुछ परमिशंस चेंज की है। इसकी ओनर जो परमिशन है वो सेवन फाइव फाइव की है, ताकि इसको रन करने वक्त करते वक्त एडमिनिस्ट्रेटिव राइट्स की ज़रूरत ना पड़े। तो मैंने इसको कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव राइट्स दी हैं। यहाँ पर मैं क्राउन टैब की मदद से एक जॉब लिखता हूँ क्राउन जॉब के अंदर इस फाइल को रन करने के लिए, ताकि ये फाइल ऑटोमेटिकली एक स्पेसिफिक टाइम के ऊपर जाके रन हो जाए। तो क्राउन टैब हाइफन ई की कमांड से मैं इस फाइल के अंदर आया हूँ। यहाँ पर इस फाइल के अंदर आप जितनी भी जॉब्स लिखेंगे वो सारी की सारी रन होंगी। अब यहाँ पर मैं लिखता हूँ कि रोज़ पाँच बजे, जब भी पाँच बजे तो मेरी ये फाइल रन हो जाए। तो उसके लिए तीन स्टार, उसके बाद आपने पाथ देना है। जो मेरा पाथ है वो है, ये मेरा पाथ है, बल्कि इसके आगे स्लैश नहीं है, ये रूट डायरेक्टरी के ऊपर पड़ी है। तो clear cache dot S H, ये एक मेरी बैश स्क्रिप्ट है। इसको मैं चाहता हूँ कि जैसे ही पाँच बजे ये रन हो जाए, तो मैंने क्राउन जॉब के अंदर ये मैंने एक लाइन लिखी है। इसकी मदद से क्या होगा कि डेली पाँच बजे मेरी clear cache dot S H की फाइल रन हो जाएगी। और उस फाइल में मैंने क्या लिखा हुआ है, उस फाइल में मैंने लिखा है कि आप आइडेंट जो dentries हैं या फिर आप पेज की कैशे है या फिर जो हमारी तीसरी चीज़ थी वो सारी की सारी इनोड्स जो हैं वो डिलीट हो, क्लियर हो जाएं बैच स्क्रिप्ट की मदद से। तो अब ये क्या होगा, क्राउन जॉब डेली पाँच बजे चलेगी और जो मेरी ram है वो क्लियर हो जाएगी। इसमें मेरी पेज की कैशे, नोड्स और dentries सारी की सारी क्लियर हो जाएंगी। अब आपने इस फाइल को सेव कर लिया और ये शेड्यूल हो चुकी है। इसमें आपको कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, ये फाइल ऑटोमेटिकली रन हो जाती है।
यहाँ पर देखिए, जैसे ही मैंने वो फाइल बंद किया मेरे पास आ गया इंस्टॉलिंग न्यू क्रोन टैब। इसका मतलब क्या होगा कि मेरी वो बैश स्क्रिप्ट जो थी वो हर रोज़ पाँच बजे अब रन हो जाएगी, मेरी क्रॉन जॉब सक्सेसफुल हो चुकी है। तो ये था मेरा पहला मेथड जिसकी मदद से आप पेज की कैशे dentries और anodes को क्लियर कर सकते थे। <clears throat> जो मेरी नेक्स्ट कमांड है वो है कि आप स्वैप की स्पेस को कैसे क्लियर कर सकते हैं। तो उसके लिए एक सिंपल सी कमांड है स्वैप ऑफ, उसके बाद हाइफन ए का स्विच आप यूज़ करेंगे, उसके बाद दो दफ़ा एम्परसन का साइन और स्वैप ऑन, उसके बाद हाइफन ए। ये क्या करेगा कि स्वैप की जो स्पेस है उसको क्लियर कर देगा। जैसे ही मैं इसको एंटर करूँगा मेरी जो स्वैप की स्पेस है वो क्लियर हो जाएगी। अब इसी कमांड को जो स्वैप की स्पेस जो मैंने क्लियर की है, यही कमांड अगर मैं यूज़ करना चाहता हूँ किसके साथ, क्राउन जॉब के साथ, तो मैं वो भी कर सकता हूँ कि डेली कितने बजे जाके वो क्राउन जॉब स्टार्ट हो, तो वो भी मैं अपनी उस फाइल के अंदर एंट्री कर सकता हूँ। लेकिन मैं पहले आपको रन करके दिखाता हूँ मैं करने क्या जा रहा हूँ। जो हमारी प्रीवियस कमांड थी उसमें थोड़ी सी मॉडिफिकेशन करने लगे हैं हम। पहले मेरे पास जो थी वो कैशे क्लियर करने के लिए थी, ड्रॉप कैशे की जो कमांड है वो हमने यूज़ की थी। अब उस कमांड के साथ हम स्वैप की कमांड को भी मिक्स करेंगे। मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। ये सारी कमांड मैंने कॉपी की और यहाँ पर मैंने पेस्ट की। उसके बाद फिर से दो दफ़ा एम्परसन का साइन है। ये कमांड थोड़ी सी लंबी है और थोड़ी सी मुश्किल भी है। बहुत सारे लोग इस कमांड को करने से हिचकिचाते हैं क्योंकि ये वैसे है भी एक मुश्किल चीज़, क्योंकि ये आपके सिस्टम को बिल्कुल ख़राब कर सकती है अगर ये कमांड आप सही से रन नहीं कर रहे। तो कभी भी मैं इसको रिकमेंड नहीं करता कि आप प्रोडक्शन में इसको यूज़ करें डायरेक्टली अगर आपको इस कमांड के ऊपर ग्रिप नहीं है तो उसके लिए सबसे बेहतर तरीका यही है कि आप पहले कोई डमी मशीन बना लें, वर्चुअल मशीन बना लें, उसके ऊपर इसको पहले टेस्ट करके देख लें।
तो अब ये क्या करेगी, ram की कैशे को और स्वैप को क्लियर कर देगी, बिल्कुल ही क्लियर। जैसे ही मैं एंटर करूंगा आपके सामने मैसेज आ गया कि RAM cache and swap cleared. ये मैसेज मैंने खुद से प्रिंट कराया यहाँ पर प्रिंट एफ की मदद से। ये मैसेज जो बेसिक हमारी कमांड्स हैं, पहली कमांड ये है जिसने आपको जो पेज की कैशे है इनोड्स और dentries को क्लियर किया था। ये दूसरी कमांड है एंड के अंदर जिसने हमारी स्वैप को क्लियर किया था। ये तीसरी कमांड जो मैंने मिक्स किया इसके साथ वो प्रिंट किया कि आप मुझे ये मैसेज भी प्रिंट करके दो। इसको अगर आप जैसे ही आप टेस्ट करेंगे आपके पास अगर ये रिजल्ट आ गया, इसका मतलब है ये कमांड सक्सेसफुली रन हुई है। तो इस कमांड को करने के बाद आपके पास एक और चीज़ है, इन सारी चीज़ों को क्लियर करने के लिए आप सिंपल फ्री हाइफन एच भी यूज़ कर सकते हैं। वो इस केस में है कि आपके जो प्रीवियस कमांड्स हैं वो सारी रन की हों। अगर वो पहले से रन की नहीं की हुई तो फ्री हाइफन एच की कमांड आपके लिए सही तरह से वर्क नहीं करेगी। तो जैसे ही मैं इसको एंटर करूंगा, आप यहाँ पर देखें उसने मुझे कहा जी टोटल आपकी स्पेस इतनी थी, यूज़ इतनी है, ये इतनी है, शेड इतनी थी, सारा कुछ उसने मुझे रिज़ल्ट शो करा दी है। तो ये थी आज की मेरी वीडियो जिसमें मैंने आपको करके दिखाया कि आप किस तरह पेज की कैशे को, dentries को और इनोड्स को, स्वैप की स्पेस को, ram की कैशे को, सबको आप क्लियर कर सकते हैं। और मैंने आपको ऑटोमेट भी करके दिखाया, सब कुछ ऑटोमेट करके दिखाया कि आप किस तरह से इन चीज़ों को ऑटोमेट कर सकते हैं। अब जो मेरी पहली जो कमांड थी जिसमें मैंने आपको ऑटोमेशन करके दी थी, जो मैंने बैश स्क्रिप्ट लिखी थी, उसमें आप स्वैप को भी क्लियर करने के लिए लिख सकते हैं कि ऑटोमेटिक वो भी क्लियर हो जाए। तो मैं आपको वो भी करके दिखा देता हूँ। मैं इसी बैश स्क्रिप्ट में जाता हूँ, यहाँ पर जाकर इसी कमांड के अंदर मैं दो दफ़ा एंड लगा के वो कमांड लिख देता हूँ। तो अब ये क्या करेगी, इन दोनों कमांड्स को इकट्ठा रन करेगी। पहले तो एको की मदद से मेरी कैश पेज की कैशे, dentries और इनोड्स को क्लियर करेगी, फिर मेरी स्वैप की स्पेस को क्लियर कर देगी। अब ये ऑटोमेटिक है, डेली पाँच बजे मेरी क्रॉन जॉब रन होगी और इस कमांड को रन कर देगी। उससे क्या होगा कि मेरी कैशे हर दफ़ा डेली पाँच बजे क्लियर होगी, मेरा सिस्टम स्मूथ रहेगा। तो उम्मीद है कि आज की वीडियो थोड़ी सी डिफ़िकल्ट थी लेकिन आपको समझ आई होगी। अगर आप मेरी इसी तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे channel को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को दबा दें ताकि मेरी नई आने वाली सारी वीडियो।